कर रहे हैं टाटा स्टील की अगर लास्ट टेडिंग डे की बात करें तो हमको इसमें चोटी-मोटी गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने के लिए और हम देख सकते के स्टॉक इसी रेंज में कंसोलेडेट हो रहा है 124 के सपोर्ट के उपर हम इससे पहले देख सकते हैं ले कि छुट ने मौनटी-मोटे लेवल 210 कर बोलंडिट हो रहा था 1027 लेवल सपोर्ट का कारा रहा था लेकिन 30 से रेजेक्शन शेक यदक कर रहा था ऊसके बाद इस टॉक ने ब्रेक्डार्णDया रिपारग इसी लेवल.- रिजेक्षन फेज कर रहा है, 1207 का लेवल, 127 का लेवल, यह resistance का काम कर रहा है, लेकिन हम chart pattern देखें, तो lower low बन रहा है, वह अला कि 124 का जो लेवल है, वो एक इसका important support है, important support का काम कर रहा है, लेकिन यहां से stock, 130 के ओपर breakout देना इंपॉर्ट आने लगातार थेजी के लिए बड़े थेजी देखने के लिए अगर आप टिमेट अकॉंट उपन करना जाते हो तो डिस्क्रिप्शन में दीगई लिंक से कर सकते हो हो सकता है कि 127 तक का जम देखने के लिए मिले अगर इसको ब्रेक ओट देगा है तो फिर नेक्स टार्गेट रहेगा 130 का लेवल अगर इस टॉक 124 के लेवल से पॉंस बैक हो कि 130 के लेवल को ब्रेक ओट कर गया तो फिर यहां हमको लगातार तेजी देखने के लिए मिल सकते है तो फिर वशिट कंडिशन में 135 से 140 का तार्गेट हमको देखने के लिए मिल सकते है अभी आपने पोजिशन बना कर रहे है तो जब तक 124 के ओपर है तब तक पोजिशन को होल्ड किया जा सकता है अगर इसको breakdown दे दिया तो फिर हो सकता है कि 119 से 114 तक के भी आमको इसमें गिरावाट डेखने के लिए मिले